Welcome to StudyIQ, I am Amit Varidhi Kilor. आज की जो हमारी न्यूज है, it pertains to the Gorkha population of Assam and a decision made by the cabinet of the Assam government, and the third stakeholder is the nrc, यानी कि national, uh, national register of citizens of Assam. तो इन तीनों चीजों को हम कॉन्टेक्स्ट में देखते हैं कि इन तीनों चीजों का क्या रिलेशन है आज की न्यूज से। सबसे पहले समझते हैं कि nrc in assam क्या है। देखिए, nrc, national register of citizens in Assam, is basically a list जिसके अंदर assam के जितने भी नागरिक हैं, सिटीजन्स हैं, उनका नाम लिखा जाना था। ठीक है, द सिटीजन, ये इसलिए रजिस्टर बनाया जा रहा था कि हमारे देश में कभी-कभी बांग्लादेश का जो बॉर्डर है वो थोड़ा सा पोरस है, तो बांग्लादेश के बड़े सारे से नागरिक हमारे देश के दूसरे कई स्टेट्स में आ जाते हैं। So to identify those people जो कि बांग्लादेश से आए हुए हैं, एक रजिस्टर बनाया जा रहा है जिसको कहते हैं national register of citizen, national register of citizens of Assam. अभी सुप्रीम कोर्ट ने 2013 में ऑर्डर दिया था कि भाई इस रजिस्टर को अपडेट कीजिए और सारे के सारे नागरिकों की लिस्ट बनाइए। अब assam की टोटल पॉपुलेशन है 3.3 करोड़, ठीक है, 3.3 करोड़ टोटल पॉपुलेशन है। इन सबका रजिस्टर बनाना था और इसमें से जो जो अपनी नागरिकता प्रूव नहीं कर सकता था उसको बेसिकली इस रजिस्टर से हटा देना था। That was the key here. Final nrc was released, release किया गया और उसमें टोटल 19 लाख एप्लीकेंट्स का लिस्ट में नाम नहीं आया। तो जो total population of the Assam थी, जिसकी है टोटल पॉपुलेशन 3.3 करोड़, ठीक है, उन 3.3 करोड़ में से 19 लाख लोगों का नाम हमारे nrc रजिस्टर के नहीं आया। ये हो गया हमारा nrc का पहला मुद्दा। अब स्पेसिफिकली होता क्या है जब nrc में किसी का नाम नहीं आता? ये नहीं है कि जिसका भी नाम नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजनशिप में नहीं लिखा हुआ उसको इमीडिएटली इलीगल माइग्रेंट या फॉरेनर घोषित कर दिया जाएगा। That's not how it works. Indeed क्या होता है कि nrc में नाम ना होने का मतलब ये नहीं है कि आदमी फॉरेनर हो गया। इंडीड जिसका नाम nrc में नहीं होता है उसको एक ऑप्शन दिया जाता है कि वो अपना केस प्रेजेंट कर सकता है foreigners tribunal के सामने। This is important here, okay, foreigners tribunal. तो एक सिस्टम है कि जिसका भी नाम nrc के अंदर नहीं है, कोई डॉक्यूमेंट की कमी थी या किसी और वजह से, किसी एडमिनिस्ट्रेटिव मिस्टेक की वजह से किसी का नाम रजिस्टर में नहीं लिखा गया, तो उसके पास ऑप्शन होता है कि वो फॉरेन ट्राइब्यूनल के सामने जाके अपना केस प्रस्तुत कर सकता है। अगर उसको फॉरेन ट्राइब्यूनल भी बेसिकली उसको घोषित कर देता है इलीगल माइग्रेंट या foreigner, then the person can also move high court and even till the supreme court, ठीक है। और उसके बाद बाद Assam गवर्नमेंट ने इस बात को क्लैरिफाई किया है कि the government will not detain any individual until he और she is declared a foreigner by the foreigners tribunal. तो सरलता से फिर दोबारा से समराइज करते हैं। assam एक रजिस्टर बना रहा है जिसमें अपने सारे के सारे नागरिकों की लिस्ट लिखना चाहता है। वो रजिस्टर बन के प्रिपेयर हुआ, उसके अंदर 19 लाख लोगों का नाम इंक्लूड नहीं किया गया। अब ये जो 19 लाख लोग हैं, इसका ये मतलब नहीं है कि ये फॉरेनर है, ये अपना केस एक फॉरेन ट्राइब्यूनल के सामने रख सकते हैं। assam ने कहा है कि जब तक foreigners tribunal डिक्लेयर नहीं कर सकता है कि आदमी फॉरेनर है, तब तक किसी को डिटेन नहीं किया जाएगा। ये वाली फर्स्ट प्रॉब्लम हो गई हमारी nrc के साथ। दूसरा हुआ क्या कि जब ये nrc बना तो जो गोरखा होते हैं उसमें से कुछ लोग, 22,000 से भी अधिक Gorkha were declared as the doubtful voters, D voters कहते हैं। और इंडीड अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली 1 लाख गुरखास का नाम बेसिकली इसके अंदर नहीं आया था, तो वो, अ, क्या नाम है, अ, nrc के अंदर उनका नाम नहीं लिखा गया। So this became a problem. तो दो प्रॉब्लम होगी कि nrc बनाया गया assam में और जो हमारी गुरखा पॉपुलेशन के कुछ लोग हैं उनका बेसिकली उनके अंदर नाम इंक्लूडेड नहीं है। इंडीड उनमें से 22,000 लोगों को डाउटफुल वोटर्स, डाउट है कि ये भारत के सिटीजन है या नहीं है, इस बारे में उनके लिस्ट में नाम आ गया। तो assam में एक यूनिट है भारतीय गोरखा परिसंघ की, उन्होंने बताया कि 22,000 लोगों को डाउटफुल वोटर डिस्ट्रॉय, अ, डिक्लेयर किया हुआ है। उनको समन इशू किए गए हैं कि उनको foreigners tribunal के सामने प्रस्तुत होना है अपनी सिटीजनशिप को प्रूव करने के लिए। एंड 500 के करीब ऐसे लोग थे, गोरखास थे, जिनको एक्चुअली में foreigners tribunal ने फॉरेन, फॉरेनर डिक्लेयर भी कर दिया था और उनको बेसिकली गवर्नमेंट ने डिटेंशन सेंटर के अंदर भी, अ, डिटेंशन सेंटर के अंदर भी, अ, रख दिया था। कम से कम 2500 से भी अधिक केसेस इस समय जो सिटीजनशिप से एसोसिएटेड हैं वो foreigners tribunal में सुने जा रहे हैं जो कि गुरखा से एसोसिएटेड हैं। 500 केसेस को डिस्पोज ऑफ कर दिया गया है और ये 500 के 500 केसेस को बेसिकली, अ, डिक्लेयर कर दिया गया था कि वो फॉरेनर्स है। Some tried by the foreigner tribunals were declared foreigners in decisions and they were thrown into the detention camp. तो दो प्रॉब्लम समझ के, एक तो assam का nrc हुआ है and then there is certain population, certain people, certain number of Gorkhas जिनको बेसिकली डाउटफुल वोटर्स डिक्लेयर कर दिया गया था, उनके केसेस हैं foreigners tribunals में, ठीक है, क्योंकि अगर nrc में नाम नहीं होता तो फॉरेन ट्राइब्यूनल्स में जाके आपको प्रूव करना है कि आप नागरिक हैं, और फॉरेन ट्राइब्यूनल्स ने एक तरफा डिसीजन देके उनको कई बार फॉरेनर्स भी डिक्लेयर कर दिया था। This was the problem. इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए assam कैबिनेट ने एक डिसीजन लिया। Assam कैबिनेट सेड कि they have decided not to prosecute any member of Gurkha community under the Citizenship Act and they will withdraw all the cases against community, community members in the foreigners tribunal. तो मतलब कि जो ये 2500 केसेस इस समय foreigners tribunals में चल रहे थे गोरखास के अगेंस्ट, इनको वापस ले लिया जाएगा and no Gorkha would be tried या prosecuted under the Citizenship Act. अगर कोई और दूसरा होता है, जैसे कि कोई बांग्लादेश से आए हुए हैं, अगर उनको पकड़ा जा, अगर वो पकड़े जाते हैं, nrc में नाम नहीं है, फॉरेन ट्राइब्यूनल्स के पास जाएँगे और उनको अपनी नागरिकता नहीं प्रूव कर पाते हैं, तो उनको प्रोसिक्यूट किया जाता है सिटीजनशिप एक्ट के तहत। उनको पकड़ा जा सकता है, उनको एक डिटेंशन कैंप पे रखा जा सकता है। This will not happen with the Gorkha community. Persons जिनके अगेंस्ट फॉरेन ट्राइब्यूनल्स में केस पेंडिंग है या किसी फैमिली मेंबर्स पे है या जिनको डाउटफुल वोटर्स कहा जा रहा है इलेक्टोरल पोल्स में क्योंकि उनकी नागरिकता पे किसी प्रकार का शक था, ये स्पेसिफिकली उन लोगों को बेनिफिट करेगा, right. So there are lot of people जो कि गुरखास थे, जिनके पास ये इश्यूज थे, वो उन कुछ केसेस फॉरेन ट्राइब्यूनल्स में चल रहे थे, कुछ को डाउटफुल वोटर्स कर दिया गया था। तो डाउटफुल वोटर्स होने की वजह से वो वोट नहीं कर पा रहे थे। assam में किसी भी प्रकार के इलेक्शंस होते थे, अभी दो तीन समय, दो तीन, अ, के महीनों के बाद वहां पर assam में किसी प्रकार के इलेक्शंस हैं, तो these people would be now allowed to vote over there, ठीक है। अब स्पेसिफिकली जितने भी जो एक्सक्लूडेड हैं, जो ये 19 लाख के करीब लोग एक्सक्लूडेड हैं, वो स्पेसिफिकली इसलिए एक्सक्लूड किए गए हैं because they have their roots in the East Pakistan या बांग्लादेश। परंतु कई बार एडमिनिस्ट्रेटिव मिस्टेक्स की वजह से, कुछ और वजह से, कई बार कुछ जो जेन्युइन सिटीजन्स हैं उनको भी बेसिकली, अ, अ, उसमें nrc में उनका नाम नहीं आया था। एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल था साहित्य अक-, अकेडमी अवार्ड विनर दुर्गा खातीवाद। अब सोचिए कि जो साहित्य अकादमी अवार्ड विनर है वो कैसे बेसिकली भारत का नागरिक नहीं होगा। बट ये ऐसी जो माइनर मिस्टेक्स हैं इनको ठीक करने की कोशिश की जा रही है। और अगेन जस्ट बिकॉज कि nrc में नाम नहीं है इसका ये मतलब नहीं है कि सिटीजन नहीं है, बल्कि बस ये है कि उसको फॉरेन ट्राइब्यूनल्स के सामने अपना वो केस सामने रख सकता है। तो यूनियन होम मिनिस्ट्री ने ये डिसीजन असम कैबिनेट ने लिया है, लेकिन यूनियन होम मिनिस्ट्री ने उन 2019 में पहले से ये बात डिक्लेयर कर दी थी कि Gorkha community who were Indians at the time of commencement of the constitution, जो या तो भारत में सिटीजन बाय बर्थ हैं या सिटीजन रजिस्ट्रेशन या नेचुरलाइजेशन से ले ली है, they would be not considered foreigners. ठीक है, उनको फॉरेनर्स नहीं कंसीडर किया जाएगा अंडर दी हमारे जो दो एक्ट हैं फॉरेनर्स के, एक तो फॉरेनर्स एक्ट 1946 है, एक फॉरेनर्स एक्ट रजिस्ट्रेशन वाला 1939 का है। इन दोनों एक्ट के तहत गोरखा कम्युनिटी जो भी at the time of the commencement of the constitution जो इंडियंस थे उनको बेसिकली फॉरेनर्स अब नहीं कंसीडर किया जाएगा and their cases should not be referred to the foreigners tribunals. ये 2019 में होम मिनिस्ट्री ने नोटिफिकेशन दी थी। ऑलमोस्ट इसी नोटिफिकेशन को अप्लाई एग्जीक्यूट करने के लिए असम कैबिनेट ने अब ये डिसीजन लिया है। 1950 की इंडिया नेपाल फ्रेंडशिप ट्रीटी को आइडेंटिफाई करते हुए, को साइट करते हुए होम अफेयर मिनिस्ट्री ने कहा था कि जो मेंबर्स ऑफ गोरखा कम्युनिटी हैं नेपाल के जो होते हैं, who have entered India by land or air with or without passport or visa or stayed in India for any length of time shall not be treated as illegal immigrants as long as they have some identity documents issued by the Nepal government, and they will also not be referred to the foreigners tribunals. तो कहने का क्या मतलब है कि इंडिया और नेपाल के बीच में एक फ्रेंडशिप ट्रीटी हुई थी 1950 में, जिसके तहत बेसिकली हमारे यहाँ पे एक दूसरे का आना जाना अलाउड है। तो अगर वहां से 1950 ट्रीटी के बाद कोई गोरखा कम्युनिटी के कोई लोग भारत में आए हैं, चाहे पासपोर्ट के बाद आए, पासपोर्ट हो या ना हो, वीजा हो या ना हो, अगर उनके पास वैलिड नेपाली डॉक्यूमेंट्स हैं तो बेसिकली उनको इलीगल इमिग्रेंट्स नहीं माना जाएगा। तो ये वाला इशू है। So at this moment Assam में पिछले 2-3 सालों से एक मेजर इशू चल रहा था कि गोरखा कम्युनिटी का ये इशू था कि उनको प्रोसिक्यूट किया जा रहा है by the citizenship act and they are people are considered illegal immigrant या फिर उनको फॉरेनर्स मान रहे हैं, जबकि उनको मानना नहीं चाहिए according to the India Nepal friendship treaty. ये 2019 में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने कंफर्म किया था and then finally Assam cabinet ने अब डिसीजन ले लिया है कि जो भी गोरखा कम्युनिटी के अगेंस्ट फॉरेन ट्राइब्यूनल्स में कोई केस चल रहे थे, प्रोसिक्यूशन चल रही थी, उसको हटा लिया जाएगा एंड नो फर्दर केसेस, और उनका लिस्ट, उनका नाम डाउटफुल वोटर से भी हटा लिया जाएगा। So as far as the Gorkha community is concerned, this case as far as the citizenship case is finally fundamentally settled for them in Assam. If you need the PDF of this class, this is the Telegram channel that you should join, where you can find the notifications of the classes and the PDFs also. However, if you need to talk to me, you can ping me any of my Instagram. Have a nice day.